हेलो एवरीवन, आप सभी को फिर से एक बार स्वागत करता हूं मेरे एक नया टेक वीडियो में। फ्रेंड्स, कुछ सालों में हम लोग देख रहे हैं काफ़ी सारा एप्लीकेशन बैंड किया जा रहा है और वो सारा एप्लीकेशन काफ़ी पॉपुलर है, जो काफ़ी आम लोग वो सारा एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले, दो दिन पहले दो तीन रिमोट एप्लीकेशन को भी बैंड किया गया है, क्योंकि वो जिस फ़ोन के अंदर इंस्टॉल था उस फ़ोन का सारा डाटा को चोरी कर रहा था। और ये कल का ब्रेकिंग न्यूज़ है, करीब सात एप्लीकेशन को फिर से बैंड किया गया है। क्यों बैंड कर रहा है, पहले ध्यान क्यों नहीं दे रहा है, और बाद में पता चल रहा है वो मैलवेयर, जोकर मैलवेयर इफेक्टेड है और वो डाटा चोरी कर रहा है। बट पहले ध्यान देना चाहिए कि कौन सा एप्लीकेशन डाटा चोरी कर रहा है या कौन सा एप्लीकेशन डाटा चोरी कर सकता है। अगर हम लोग सावधानी ना ले तो कभी भी मेरे पूरा डाटा हैक हो सकता है, मेरा बैंक अकाउंट खाली हो सकता है। इस समय में करीब 70% स्मार्टफोन यूज़र फ़ोन के अंदर बैंकिंग एप्लीकेशन यूज़ करता है, इंटरनेट बैंकिंग करता है, एम वॉलेट वगैरह एप्लीकेशन भी यूज़ करता है। कभी भी मेरा अकाउंट खाली हो सकता है। जिस तरह का माहौल अभी चल रहा है, एक डेढ़ साल के अंदर काफ़ी सारा एप्लीकेशन को बैन किया गया है। एक ही उसका रीज़न था मालवेयर अटैक, फ़ोन के अंदर से डाटा चोरी कर रहा था। ठीक उसी तरह करीब कल का न्यूज़ है, करीब सात एप्लीकेशन को फिर से बैन किया है, किया गया है, जो काफ़ी पॉपुलर एप्लीकेशन है। मैलवेयर इफेक्टेड रिलेटेड काफ़ी सारा वीडियो मेरे चैनल के अंदर अवेलेबल है और कभी भी आपके साथ ये चीज़ हो सकता है कि आपका डाटा हैक हो जाए और आपका फ़ोन के अंदर जो कुछ भी आपका पर्सनल है वो पर्सनल चीज़ बिक जाए। मैं आज आपको बताने वाला हूं कि कौन सा गलती हम लोग करते हैं और उसी के साथ काफ़ी इस तरह का लोग हैं जो वॉलपेपर के लिए एप्लीकेशन यूज़ करता है, कीबोर्ड को कुछ अच्छा बनाने के लिए एप्लीकेशन यूज़ करता है और फ़ोन का जो एम पी थ्री हम लोग चलाते हैं उसका साउंड को ज़्यादा करने के लिए एप्लीकेशन यूज़ करता है। बट उन लोगों को पता ही नहीं है कि कौन सा एप्लीकेशन क्या काम करता है। कोई सॉफ्टवेयर किसी हार्डवेयर को काम कर नहीं सकता है। साउंड सिस्टम जो मोबाइल के अंदर जो साउंड सिस्टम रहता है वो स्पीकर रहता है और उसी के साथ साउंड कार्ड रहता है। बट एप्लीकेशन क्या करता है, एप्लीकेशन ये दिखाता है कि मैं आपका साउंड को बूस्ट कर रहा हूं। तो यह भी एक एप्लीकेशन है जिसको बैंड किया गया है और काफ़ी सारा लोग ये एप्लीकेशन को यूज़ करता था। और भी एक एप्लीकेशन है कीबोर्ड, इमोजी कीबोर्ड। इमोजी तो आपको गूगल का जो कीबोर्ड एप्लीकेशन है उसके अंदर भी बहुत सारा का आपको इमोजी मिल जाएगा, but third party application use करने का जरूरत क्या है। मेरा एक दोस्त भी है, एक दो दोस्त भी हैं जो वॉलपेपर के लिए एप्लीकेशन यूज़ करता है।
वो वैसा टाइप का भी एक एप्लीकेशन को बैंड किया गया है कल। तो फ्रेंड्स, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने से पहले आपको सोचना होगा कि ये क्या फीचर्स हमको दे रहा है। वॉलपेपर मतलब पिक्चर्स, आपको जो पिक्चर पसंद है आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं उसको, उसके लिए एप्लीकेशन का यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आपका फ़ोन के अंदर जिस तरह का साउंड फैसिलिटी दिया है आप उसको और भी ज़्यादा करना चाहते हैं, बॉक्स का साउंड चाहते हैं आप आपका फ़ोन के अंदर से, ये संभव नहीं है। उसके लिए कोई भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर ले वो संभव नहीं है। तब आप मिनी स्पीकर लेके घूमिए, एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का ज़रूरत नहीं है। आप ब्लूटूथ कनेक्ट करिए, स्पीकर में साउंड जोर से बजाइए। ये सब गलती हम लोग कर लेते हैं, उसके बाद हम लोगों का डाटा हैक हो जाता है और फिर हम लोग साइबर डिपार्टमेंट में जाते हैं, कंप्लेन देते हैं, वो लोग बोलता है तो गलती तो आप ही का है, आप इस तरह का एप्लीकेशन यूज़ किए हैं और इस तरह का चीज़ आपने किए हैं जो आपका डाटा को चुरा लिया, आपका बैंक अकाउंट खाली हो गया। फिर से करीब सात एप्लीकेशन को बैंड किया गया है, जो एप्लीकेशन काफ़ी पॉपुलर है। मैं आपको एप्लीकेशन का नाम बता रहा हूँ, now QRcode scan. QR code scan application, हम लोग क्यूआर कोड कोई भी प्लेटफॉर्म को डायरेक्ट अगर वेब लिंक कर देता है तो हम लोग स्कैन करके डायरेक्ट उस वेब प्लेटफॉर्म में जा सकते हैं, तो इसलिए हम लोग क्यूआर कोड रखते हैं, क्यूआर कोड एप्लीकेशन फ़ोन के अंदर रखते हैं। उसी के साथ EmojiOne Keyboard, battery charging animation battery. आप बताइए, बैटरी के लिए, बैटरी चार्जिंग सिस्टम के लिए कोई कोई बंदा ऐसा है जो एनिमेशन एप्लीकेशन यूज करता है फ़ोन के अंदर, कोई ज़रूरत ही नहीं है बैटरी इमोजी या बैटरी एनिमेशन देखने का। उसके बाद जो है Super Hero-Effect, शायद ये एक फोटो एडिटिंग एप्लीकेशन होगा, अभी तो Play Store में अवेलेबल नहीं है, शायद ये फोटो एडिटिंग एप्लीकेशन ही होगा। उसके बाद है ड्रेसिंग कीबोर्ड। उसके बाद जो एप्लीकेशन है जिसके बारे में हम कह रहे थे थोड़ी देर पहले कि फ़ोन का वॉल्यूम को ज़्यादा करना, तो यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर साउंड यूटिलाइजर, तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन है और उसी के साथ है क्लासिक इमोजी कीबोर्ड। फ्रेंड्स, अगर आप गूगल का कीबोर्ड जो एप्लीकेशन है अगर आप उसको डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको काफ़ी सारा फीचर्स मिल जाता है। इस समय में आपको स्क्रीन में फ्लैश हो रहा है, तो थर्ड पार्टी कोई दूसरा एप्लीकेशन डाउनलोड करने का ज़रूरत क्या है? और यही सारा गलती की वजह से हम लोगों का डाटा आज रिस्क में है। कभी भी हैक हो सकता है हम लोगों का पर्सनल डाटा, कभी भी हम लोगों का बैंक अकाउंट खाली हो सकता है और कभी भी हम लोग परेशान हो सकते हैं ये कुछ गलती की वजह से। कुछ ऐसा एप्लीकेशन हम लोग डाउनलोड करके रखे हैं फ़ोन के अंदर जो हम लोगों का प्राइवेसी लीकेज कर सकता है।
तो थोड़ा सा ध्यान देना होगा आपको कि कौन सा एप्लीकेशन आपका फ़ोन के अंदर है, कौन सा एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहिए, कौन सा एप्लीकेशन को अभी अनइंस्टॉल करना चाहिए या कौन सा एप्लीकेशन को यूज़ करना ही नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, नहीं तो कभी भी आपके साथ ऑनलाइन स्कैम हो। हैकर लोग टारगेट करता है कुछ ऐसा एप्लीकेशन में जो एप्लीकेशन को रेगुलर खोलना नहीं पड़ता है, जस्ट प्लगइन रहता है, जैसा आपका कीबोर्ड, वॉलपेपर, थीम्स। तो इस तरह का एप्लीकेशन को ज़्यादा टारगेट करता है हैकर, तो आपको बचना है ये सारा एप्लीकेशन से। और, और एक बात, गूगल के अंदर करीब एक डेढ़ साल के अंदर काफ़ी सारा एप्लीकेशन को बैन किया जा रहा है, जिसको रिमूव किया जा रहा है Play Store से। बट गूगल को भी सोचना चाहिए कौन सा क्रिएटर क्या एप्लीकेशन बना रहा है और क्या कर सकता है, इसके बारे में भी थोड़ा गूगल को भी सोचना चाहिए। आप लोग सोचते होंगे चलो Google Play Store से एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हैं मतलब चलो निश्चिंत, बट ऐसा नहीं है। Google Play Store में आप अपना खुद एप्लीकेशन बना के अपलोड कर सकते हैं। कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं उसको आपको कंप्लीट करना है, तभी आप अपना एप्लीकेशन को, कोई भी एप्लीकेशन, आप कोई भी एप्लीकेशन बना लीजिए, चाहे वो रेसिपी का हो, चाहे वो न्यूज़ का हो, चाहे वो टेक का हो, चाहे वो कुछ फंक्शन हो, फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग या साउंड एडिटिंग, इस तरह का कोई भी एप्लीकेशन आप उसको क्रिएट करके आप Play Store में डाल सकते हैं। तो गूगल को भी सोचना चाहिए कि कौन सा क्रिएटर क्या एप्लीकेशन बना रहा है और वो एप्लीकेशन किस तरह से दूसरे आदमी का नुकसान कर सकता है, इसके बारे में भी थोड़ा सोचना चाहिए गूगल को। तो फ्रेंड्स, अगर आपको सेफ रहना है ऑनलाइन स्कैम से, ऐसा छोटा मोटा बातों को भी आपको ध्यान में देना होगा, तभी आप सुरक्षित रह सकते हैं ऑनलाइन स्कैम से। तो फ्रेंड्स, कोई भी ऐसा अगर एप्लीकेशन आपका फ़ोन के अंदर अभी है जिसको आपको लगता है कि ये एप्लीकेशन खोलने के बाद ही ज़्यादा ऐड हमको दिख, दिखने को मिलता है, काम थोड़ा कम होता है, आप सोचते हैं कि मेरा फ़ोन के अंदर इतना बड़ा स्टोरेज है, चलो इसको रहने देते हैं, कितना जगह लिया है, बट ऐसा नहीं है। वो कितना भी छोटा जगह ले ले, बट आपका जो डाटा है वो डाटा अपना फ़ोन के अंदर शेयर कर रहा है। कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो बनाया था, मेरा एक दोस्त था जो हमको फ़ोन करके बताया कि बोला कि आधा घंटा हम नेट इंटरनेट ऑन कर रहे हैं और आधा घंटा के अंदर मेरा जियो का डेढ़ जीबी का पैकेज, जो डाटा डेली का जो पैकेज रहता है डेढ़ जीबी, ख़त्म हो जा रहा है। तो उसके बाद ही मैं उनको बुलाया, देखा उसका फ़ोन के अंदर कुछ ऐसा एप्लीकेशन था जो एप्लीकेशन उनका डाटा को वो अपना सर्वर में अपलोड कर रहा था। तो फिर अनइंस्टॉल करने के लिए बोला, उसको फ़ोन को रीसेट करने के लिए बोला, तब उसका फ़ोन फिर से ठीक है।
कोई अभी से डाटा ऑन करके अगर दिन भर ही रखता है तो भी डाटा ख़त्म नहीं होता है। तो कुछ ध्यान देना है, तभी आप सुरक्षित रह सकते हैं इस डिजिटल टाइम में। तो वीडियो कैसा लगा है जरूर हमको कमेंट करके बताइएगा। चैनल में अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं इस तरह का ही टेक वीडियो डेली आप लोग लाता हूं जो आपका काम पे आए। सुरक्षित रहिए, ऑनलाइन स्कैम से बच के रहिए। Thank you for watching IMRtrading video.